आपके अपने चैनल I am to do fantasy cricket in लिश्ट के उपर वल्ड कप का एक और मैच एक साइड है अश्टेलिया एक साइड है साउथ और फ्रीक अड़ इस मैच के अंदर भी एक वहुत बड़ा grand league contest खुलने वाला है जिसमें पहला रंक का प्राइस बूल डेर करो रूपे रहने वाला है एंड इसका लालच न आपको अगें से बहुत सारे लोग देने वाले एंड आप इस चीज में फंस कर अपना समय बरबाद करने वाले लेकिन अगर आपको ऐसे चीजों में नहीं फंसना है और आप लालच को साइड रखके असली चीजे करना है तो इस वीडियो के अंदर ब भीख लो मैं आपको rank 1 दिला दूँगा क्योंकि अगर मिरे को पता है कि इस मैच में वहिया ये प्लेयर 100 माणने वाला है ये 5 विगट लेने वाला है तो भाई मैं खुद ही क्यों ना rank 1 लेकर win कर लो तो ये समझो हमें क्या समझना है कि हमें इस मैच related conclusion जानना है कि किस हिसा काम तो करना जरूरी अगर आपके पास मैश लेटेड पूरा इंपूरमिशन रहेगा तो भाई आप उनसे तो बहतर जरूर रहोगे जिनके पास कुछ नहीं है जिनको कुछ नहीं पता है अप खोद यहां पर लोगों का रिव्यू देख सकते कम से कम उन चास का एक करोड तो नहीं हजार तो विन करने के हम दम खम रखेंगे जूटे सब ने क्यों देखाएंगे कि भीया मेरे वीडियो को देख लो मैं आपको रैंक को दिला दूँगा दो कर दूँगा नहीं वाई लेकिन इतना जरूर बोलूँगा आपके पास अगर मैश रिलेटेड पूरा इंफ बहतर रैंक लेकर आप हाँ लेकिन मैं वीडियो स्टार्ट करो उससे पहले एक चीज़ बता दूँगा लेकिन फिर भी अगर मालो कोई अपडेट आता है जैसा पीच इल्पोट एक्षिक्टरा प्लेंग 11 तो वे अपडेश टेलिग्राम पर मैं देता हूं लेकिन पहले व उसमें एक तरीका यह भी यह कि किसी का टीम उठाओ कॉपी करो और भाई उससे लगाओ विन हो गया तो वावा करो लॉस हो गया तो गरिया कर जाओ तो इससे कब तक अपना घर चला लाओगे तो मैं यही बोलूँगा पहले वीडियो को देख लो उसके बाद आराम से आप करना टेलीग्राम को ज़एं लिंक से करना ताकि और ऑफिसल चैनल से जुर सको कि बहुत सारे पेक चनल से जिन के पास जाओगे और खूच भी के नाम से मेरे नम से आप से ठग लेंगे तो लिंक से ही जोइन करें and sorry for that कि मैं FaceTime वीडियो नहीं लाया इस मैच के अंदर क्यूंकि मैं वहिया कहीं और हूँ ट्रैवल करते करते ठीक है एक और नया सहर में आया हूँ और अभी मेरा मूड बिलकुल नहीं कि वीडियो मिनाने का क्यूंकि वर्क लोड की वज़या से नींद पूरा नहीं हो रहा है चलो मैं आपको मैच की तरफ लेकर चलता हूँ अब मैं बात करूँ पीच के अबारे में तो देखो लखनाव का जो वेन्यू है ना भाई इस तरीके के ग्राउंड आईपिल के अंदर एक निव जी सुनने के लिए हमें मिल रही है देखो क्रिकेट इस्टेडियम भी सेम काम करता था लेकिन लखनाव कूपर मैं अल्लेडी बताई स्पिन को मदद है वह आगे और भी प्रूफ हो जाएगा चीजह कुछ इस तरीके से चल रही है कि BCCI ने जितना भी इंडिया के अंदर ग्राउंड थे हैं उनको रिन्यू करवाया है मतलब पिछे जो पहले थे उधर से मिट्टी निकाला गया और नहीं मिट्टी डालकर बनाया गया तो बहुत ज्यादा मैटर करेगा कि क्या वे पिच सपाट है क्या पिच ग्रास हो कुछ भी हो धिरे धिरे कंडिशन्स बदलते बदलते वे स्टेज आहीं जाएगा कि भाई एज अलवेच पीच परफॉर्म करना सुरू कर देगा ओवरल चार ओडियाई के मैचे खेले गया है एंड इन चार ओडियाई में देख लो एक भी ऐसा मैच नहीं यहार इसमें स्कोर 300 के उपर गया हो उल्टा दुस्तों स्कोर 800 से भी नीचे ही जाए जहां पर मैं बात करूँ एक सिरलंका और एक इंडिया के बीच में मैच हुआ था वे मैच भले ही इंडिया ने लॉस किया था और इस मिनर्स खास रोल में नहीं थे लेकिन उस मैच को छोड़ यही है जो टिम बैटिंग टॉस करेगी बैटिंग फस्ट करेगी एक इस को बोड एक अच्छा नंबर्स तक लेकर जएगी और उसे अपने बॉलर्स के मदद से जो उनके पास अच्छा खासा ब्रियसान और स्पीनर की मदद से वे इस कोर को डिफेंड करने की कोशिज ठीक है अस्टेलिया एक loss पिंलॉस और एक विंद साउथ परीका लगतार विंद तो शाउथ परीका तगरे फाम में है ठीक है टोटल मैचेज Aujourdग कहीं और देखो डेकिना उससे पहले एक और चीज अस्टेलिया अस्टेलिया है कितना भी आउट ओफ फॉर्म और लास्ट मैच लगभग 199 जो इंडिया इस्कोर किया था उससे भी ये लगभग डिफेंड कर चुकी थी लेकिन मैं दुखकी बात कोली का कैस्ट डॉप हुआ कोली ने इनिंग बिल्ड किया औ जहां पर एक दो तीन चार ये प्लियर्स का बॉलिंग कमफर्म है रिवेन ओवर्स केमरान ग्रीन और मारकर्श लगुसाने और ग्लेन मैक्सवन मिलकर डाल सकते हैं नई बॉल से जहां पर जो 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 मिच स्टार्क हाइचंस नई बॉल से ही आएंगे एट नाइंथ से क्विटेंडिकॉक टैंपाउंगे फिरसी वान डूसान हैंगे फिर एडम मैक्रम आएंगे हैंडी क्लासें डेविड मांडर मैको जेंसें केश्व महराज कगीशो रबाड़ा लूंगी एंगिंडी एंड तबरियत समसी नहीं तो दोस्ते यहां से गर्लाट कोट्जे में से कोई एक खेले क्या पता इस मैच में तबरित समसी भी आपको ना दिखाई दे नई बॉल से जहां पर दोस्तों मारको जेंसन लूंगी एंगिडी स्टार्ट करते हैं तो देथ में रबाड़ा का कंफॉर्म है एक कुछ जेंसन भी डाल सकते हैं लेकिन लूंगी एंगिड तबरित समसी तीन इनिंग दो बार आउट मीच मार्श वर्सिस रबाड़ा लूंगी एंगिडी और तबरित समसी तीनों के सामने है समसी के सामने उतना ज्यादा नहीं और रबाड़ा लूंगी के सामने 50-50 तो देखो क्या लूंगी बजाब आते हैं हमारे मार्स की इस टार्क नो ओवराल 20 इनिंग्स के अंदर 7 बार आउट किया है मतलब पूरा कैरियर में जहाँ पर मैक्समेल ने 4 इनिंग्स के अंदर 3 बार बहुत गंदा वाला इनके सामने श्टरगल है हेजल रूट 13 इनिंग्स के अंदर 7 बार डेविड मिल्लर वर्सस देखोगे तो ए इस ट्रगल नहीं है एक चीज़ ध्यान रखना इस टोनी अगर खेले तो एक भंकर और ट्रम काड़ बनने वाला है कि जब मैं रिसेर्च कर रहा था तो मैक्सिमम साउथ अपरीकी प्लियर अगेंस्ट इस्टोनी स्पासर हैं मैं लेकर चलता हूं सेलेक्शन पर किसे रखना है किसे नहीं रखना है इन बिकेट के पर सेक्शन में बात करूं तो क्विटन डिकॉक एलेक्स केरी एंड हमारे हेंडी क्लैसन दिखाई देंगे क्वि आप से प्रिफर करूंगा साउथ अप्रिका बैटिंग फर्स्ट करें तब रख सकते हो क्योंकि आखरी अगर मैं 10-15 इनिंग्स के बारे में बात कर तो एक हंड्रेट आयार दो तिन शिप्टीज भाई के बैट से आएं और पिच उतना ज्यादा बैटिंग ना होनी के मेरे उल्ड सब्सक्राइबर होगे कोई ऐसा मैच जिसमें हेंरी क्लासिंग के बारे में मैंने जिक्री किया हुगा तो यह चीज मैं बार बार बोलता हूं कि स्पीन का बहुत टॉप क्लास प्लेयर है प्लस रिशेंट फॉम आगमूत रहा है तो एक बराट पिक आपके इसमें दुनिया पूजी रही है हां यह तो दमखम रखते हैं कि यह ड्रीम टिम में आ जाएं इसपेक्टेशन ऐसा भी हो सकता है कि क्या पता फ्लॉप हो जाएं तो अगर इस्टेलिया के टीम बैटिंग फॉस्ट करें तो वार्नर इसमें दोनों रख सकते हो क्योंकि हां इसको तो यह अच्छे से खेल ही लेंगे इस्पिन के सामने थोड़ा इसू हो सकता है लेकिन महराज उतना ज्यादा बॉल को स्पीड में नहीं डालता ऐसा नहीं कि 900 के आसपास लगतार स्पीड रख रहे हैं प्लस भाई आर में बॉल्स को डाल रहे हैं तो इस्टीव इसम इन्होंने लास्ट मैच खेला था ना अगेंस्ट इस्पिनुस बहुत अच्छा था तो आप अपने टीम में जगह देकर चल सकते हो डूरिंग बैट फरस्ट या दूरिंग बैट सेकेंड दोनों केस में मीच मार्स प्रैक्टिस मैचेस के अंदर बॉलिंग कर आया था इस चीट से हम नहीं मुकर सकते बट सबसे बड़ा प्रोब्लम क्या है रिसेंट फॉर्म का बहुत कोलैप्स होना कभी जब मारा है भाई ने तो या तो असी नवेरन खरे-खरे मार दिया है और जब आउट हुआ है तो सस्ते मेहें निपट गया है तो अस्टेलिया बैटिंग करें आप तभी ध्यान देना सेकेंड इनिक अंदर थोरा सा दिक्कत पर सकता है बट क्या पता थोरा बहुत उपरस डाल दे और साथी सा पाउर पिले का फाइदा उठा कर यहां पर 30-40 रंज ठोग दे तो ड्रीम टीम में तो आहीं जाए डेविड मिलर वही जब टॉप मैं फ्लॉप कराना तब पिक करना और टैंबा हुआ को मैं ज्यादा नहीं बहुत सकता कि इंडियन पीचेज के ऊपर उतना खास परफॉर्म कर पाएंगे या नहीं ठीक है पर 2023 इनका बहुत ज्यादा खदरनाक लेवल पर चल रहा है तो अस्टेलिया बैट माफ करने किस मैचेज के अंदर इन्होंने ओवर्स डाला भी था लेकिन बिल्ड दी इनिंग और एक रिसेंटली साउथ परिक्या के सामने कितना खतरनाक इनिंग आया था आपको याधी होगा तो वहीं बोलूंगा आप अपने टीम करने डेविड वर्नर इस्टीव स्मित और मिच मा आपको दे और अन्डेट के सब यह भी उमीद करते हूं कि आपके टीम में मिच मार्स भी पचास साथ पॉइंट दे और स्ट्यू श्मित और साथी साथ डेविड वार्नर भी सौसव पॉइंट दे यह पॉसिबल नहीं है कि मानस लगुसाने ज्याधा रंद इल्कूर कर क्य पाएगा क्योंकि यह प्लेयर ही ऐसा रंस भाई बहुत अराम से खेलनी की कोशिश करता है और मानलों बिकेट लेट गिरता है तो उपर आएंगे और सेक्षन और सेक्षन एड़म मैकरम जुरूरत पर थोरी बहुत बालिंग भी आपको देंगे दूसरा ऑप्शन ग्लेन मै महराज हैं लेकिन वही महराज तो आर्म बॉल एक से ज्यादा पेस्ट से डालते नहीं तो मैक्सवल असानी से खेल सकता तो इन दिस मैच आपके लिए वन क्या फर्मूला के लिए भी बन सकता कहना का मतलब अगर 11 टीम बनाते हो इसे मैक्सवल भाई साहब को कैप्टन बना भी डाल सकते हैं और मैरको जिंसन बॉल फॉर्स शेकेंड दोनों केसस में आप अपने टीम में रखने की कोशिस करना तो यह हो सके तो दोस्तों जो हमारे मिचमार्स है इन्हें लपेटनी की दमखम रखें और प्लस थोड़ी बहुत वैटिंग वी आपको दे सकते हैं क्रिस गिंट स्लो पिछ होने के वज़े से मैं बहुत दाधा प्रिफर नहीं करूंगा पर अस्टेलिया को वन साइड़ेट फेवर करते हो टॉपर रोफ लॉप कराते हो तब जरूर से पिक कर लेना बॉलिंग सेक्सन अब नॉर्मली अगर आप अस्टेलिया का स्टेंस दे प्रियंस रखना ये चीज इनके लिए तगरा करके दे सकती है बात है कोट जेगी तो साउथ अपरिका बॉलिंग सेकेंड करें तो भी रख सकते हो क्योंकि ओवर्स को देथ में लेकर आएं साउथ अपरिका बैटिंग फर्स्ट करें तब आपने टिम में महराज को आजा ट बीच है तो थोड़ा एडम जंपा भाई रोल में आते हुए इन दिस मैच दिखाई दे सकते हैं पैट कमिन सश्टिलिया बॉलिंग फर्स्ट करें एट एनको फिक सेकेंड में भी रख सकते हो क्योंकि जीरोत पर थोड़ी बहुत बैटिंग में दे सकते हैं और स्टार्क के इन से कई गुना ज्यादा साउथ अप्रिका की जो टीम है वे हेजल हुट के सामने करती है और हाँ एक हद तक आप कोट जे पर भी रिस्क ले ले लेना लेकिन एक जो प्लेयर है ना इस मैच में सबसे बरा ट्रम कार्ड बनेगा लूंगी एन गिडी रिजन क्या नई पॉल एक अलग एक्सप्रियेंस है तो मैं प्रिफर करूंगा आप अपने टीम में एज़ा वन अप बिगेस्ट ट्रम कार्ड ट्राइ करके चल सकते हो ओवर ऑल मैं आपसे यहीं बोलूंगा जो टीम बैटिंग फर्स्ट करें साउथ अपरीका हो एंड वे अस्टेलिया हो आप उ बहुत इज़त के साथ खेलो दूसरा रूल कि या बैटिंग फर्स्ट करती हुए एक पहार साइस कूर खरा करो सेके निनिंग में जब थोड़ा पिछ स्लो हो जाए जब पिछ थोड़ा रफ हो जाए तो उसका आप आसानी से फैदा उट हाँ एक चीज और मैं आपसे बोलन ला गया है बट कंडिशन्स और साथ ही साथ दोस्तो धीरे धीरे वही सिच्विशन में आ जाती है जैसा कि हमेशा बिएब करती है तो वही जो टीम बैटिंग फर्स्ट कराब उसे फिवर करके अपने टीम में चलना बट कुछ टीम अपोजिट भी बनाना अस्टेलिया साथ आप से अपने टीम बनाने के कोसिस करना आई होप आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा क्योंकि मेरे को ना मेरा काम नहीं कि बाई मैं आप से बोलो कि विराट को लिए चल जाएगा यह हो जाएगा नहीं बाई मैं आपको उनका कंक्लूजन्स बताऊंगा रीजन भी दूंगा कि इस वज़े से चलेगा इस वज़े से नहीं चलेगा आई होप आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी तो जाने से पहले लाइक कर देना चैनल पर सब्सक्राइब कर देना बाकि मिलते हैं टेलेग्राम पर जैन